jammu-कश्मीर में चुनावी बिगुल बज गया है। चुनाव और मतगणना तारीखों के ऐलान के बाद बहुजन समाज पार्टी की अध्यक्ष एवं उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने शुक्रवार को jammu-कश्मीर में विधानसभा चुनाव की घोषणा का स्वागत करते हुए बड़ा ऐलान किया है। मायावती ने कहा है कि बसपा यह चुनाव अकेले लड़ेगी। बसपा प्रमुख मायावती ने शुक्रवार को सोशल मीडिया मंच एक्स पर एक पोस्ट में कहा है कि लोकतंत्र में चुनाव को अहम भूमिका, जिससे बहुत सारी समस्याओं का समाधान संभव है। उन्होंने कहा है कि पार्टी लंबे इंतजार के बाद jammu-कश्मीर में विधानसभा चुनाव के लिए आज तिथि की घोषणा होने का स्वागत करती है, ताकि वहां संविधान के हिसाब से राजनीतिक और लोकतांत्रिक गतिविधियां जोर पकड़ सके। उन्होंने कहा है कि बसपा यह चुनाव अकेले लड़ेगी। वहीं एक अन्य पोस्ट में बसपा प्रमुख ने हरियाणा में एक चरण में होने वाले विधानसभा चुनाव का भी जिक्र किया और स्वागत करते हुए कहा कि वहां बसपा का इंडियन नेशनल लोकदल के साथ मजबूत गठबंधन पहले से जमीन पर सक्रिय है। उन्होंने कहा है कि बसपा का संकल्प पूरी दमदारी के साथ यह चुनाव लड़कर खुद अपनी गठबंधन की सरकार बनाने का है। वहीं मायावती ने लिखा, हरियाणा राज्य में एक चरण में होने वाले विधानसभा आम चुनाव का भी स्वागत। यहाँ BSP का इंडियन नेशनल लोकदल के साथ मजबूत गठबंधन पहले से जमीन पर सक्रिय है, जिसका संकल्प पूरी दमदारी के साथ यह चुनाव लड़कर खुद अपनी गठबंधन की सरकार बनाने का है। बता दें कि jammu-कश्मीर में विधानसभा चुनाव को लेकर चुनाव आयोग ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। jammu-कश्मीर में तीन चरणों में मतदान होंगे। 18 सितंबर को पहले चरण का मतदान होगा, 25 सितंबर को दूसरे फेज की वोटिंग होगी, 1 अक्टूबर को तीसरे चरण का मतदान होगा, जबकि 4 अक्टूबर को मतगणना होगी। इससे पहले मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने कहा है कि लोकसभा चुनाव सबसे बड़ी चुनाव प्रक्रिया रहा है। उन्होंने कहा है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा मतदान अगर कहीं किसी चुनाव में हुआ तो वो लोकसभा चुनाव 2024 था। इसके साथ ही आपको ये भी बता दें कि ये चुनाव उत्साही माहौल में हुए। युवाओं, महिलाओं ने मतदान प्रक्रिया में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। लोकतंत्र में जीवंत उदाहरण हमें देखने को मिला। जब जब विश्व में चुनाव होंगे, आपको निश्चित रूप से हमारे देश में हुए चुनाव की याद आती रहेगी। ये चुनाव हमें अपनी ताकत का एहसास दिलाते रहेंगे। वहीं ये भी बता दें कि jammu-कश्मीर में कुल 90 विधानसभा सीटें हैं। इनमें से 74 जनरल, 9 एसटी व 7 एससी सीटें हैं। इस चुनाव के लिए पूरे jammu-कश्मीर में करीब 11,838 मतदाता केंद्र बनाए जा रहे हैं और ये मतदाता केंद्र कुल 9,169 स्थानों पर बनाए जाएंगे। वहीं jammu-कश्मीर में चुनाव आयोग ने इस बार 360 मॉडल पोलिंग स्टेशन बनाने का फैसला भी किया है। 370 हटने के बाद पहली बार jammu-कश्मीर में चुनाव होंगे। 2019 में अनुच्छेद 370 खत्म करने के बाद jammu-कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश घोषित कर दिया गया था। उसके बाद से ही वहां के राजनीतिक दल लगातार राज्य का दर्जा वापस दिए जाने की मांग कर रहे थे। उधर सरकार की ओर से कहा जा रहा था कि पहले राज्य में चुनाव होंगे और उसके बाद ही राज्य का दर्जा वापस दिया जाएगा। बहरहाल मायावती के कदम पर और jammu-कश्मीर में होने वाले चुनाव पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।